जय हिंद। आज हम पढ़ने वाले हैं अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर आसान शब्दों में निबंध। तो आइए शुरू करते हैं। योग एक भारतीय आध्यात्मिक और शारीरिक अभ्यास या अनुशासन है, जिसकी उत्पत्ति प्रागैतिहासिक काल से हुई है। यह एक ऐसा विज्ञान है जो न केवल शारीरिक स्वास्थ्य बल्कि मानसिक और आध्यात्मिक कल्याण को भी बेहतर बनाने पर ध्यान केंद्रित करता है, जो हमारे जीवन की नींव है। इस खास दिन को मनाने की शुरुआत हमारे देश भारत से ही हुई थी। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस को मनाने की पहल की थी। साल 2014 में संयुक्त राष्ट्र संघ की बैठक में पीएम मोदी ने अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाने का प्रस्ताव रखा था, जिसे यूनाइटेड नेशन ने स्वीकार किया और दुनिया भर में पहला योग दिवस 21 जून 2015 को मनाया गया। तभी से लेकर आज तक विश्व भर में हर साल 21 जून को योग दिवस के रूप में मनाया जाता है। हर साल योग दिवस के लिए एक खास थीम तय की जाती है। वहीं इस साल यानी दसवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की थीम महिलाओं पर आधारित है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2024 की थीम महिला सशक्तिकरण के लिए योग है। ये खास थीम महिलाओं को सशक्त बनाने और उन्हें स्वस्थ और खुशहाल जीवन जीने में मदद करने के लिए योग की शक्ति पर प्रकाश डालती है। योगा दिवस के मौके पर हर साल भारत समेत 190 से अधिक देशों में तमाम तरह के कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। इस साल विश्व भर में ये कार्यक्रम महिला सशक्तिकरण के लिए योग के तहत आयोजित किए जाएंगे। योग यानी आप हमेशा रहेंगे निरोग। प्राचीन काल से ही सेहत की तंदुरुस्ती के लिए पौष्टिक आहार के साथ योग और व्यायाम को जीवन का हिस्सा माना गया है। अगर आप खुद को गंभीर बीमारियों से दूर रखना चाहते हैं तो योग को अपनी दिनचर्या में शामिल करें, फायदा जीवन भर मिलता है। अब योग को पूरी दुनिया में पहचाना जा रहा है, जिसे अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाया जाता है। दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।